हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज GK के अभ्यास सेट 15 में पहला प्रश्न है, निम्नलिखित केंद्र शासित क्षेत्रों में सर्वाधिक बड़ा आकार किसका है? इनमें से जो है सबसे ज़्यादा बड़ा आकार जो है किसका है, वो विकल्प संख्या चार है, पांडिचेरी। पांडिचेरी का सबसे बड़ा आकार है। केंद्र शासित प्रदेशों के क्षेत्रफल का अवरोही क्रम, घटते हुए क्षेत्रफल क्रम की बात करें तो सबसे बड़ा लद्दाख है, फिर जम्मू कश्मीर है और अंडमान निकोबार द्वीप समूह, दिल्ली, दादर नागर हवेली, पांडिचेरी, चंडीगढ़, दमनदीप और लक्षद्वीप। इससे पहले क्योंकि ये अभी हाल ही में लद्दाख और जम्मू कश्मीर दो केंद्र शासित प्रदेश और बने हैं, तो लद्दाख जो है वो सबसे बड़ा क्षेत्रफल के हिसाब से केंद्र शासित प्रदेश है। और जनसंख्या की अगर बात करें तो सबसे छोटा, जनसंख्या यहाँ सबसे कम है लद्दाख में। कौन सा जीवित पक्षी विश्व का सबसे छोटा अंडा देता है, जो इस समय जीवित है, वर्तमान में है, सबसे छोटा अंडा देता है हमिंग बर्ड, विकल्प संख्या हो जाएगा दो। और सबसे छोटा पक्षी भी ये हमिंग बर्ड ही होता है, इसका साइज भी सबसे छोटा होता है और इसका अंडा भी सबसे छोटा होता है पक्षियों में। हमिंग बर्ड जो है इंद्रधनुष के समान रंगीन पंखों वाला पक्षी है जो ट्रे ट्रोथलिडॉय फैमिली का सदस्य है। ट्रोथलिडॉय हमिंग बर्ड को विश्व का सबसे छोटा पक्षी और सबसे छोटा अंडे देने वाला पक्षी के रूप में जाना जाता है। शेख ये जो पक्षी है, सॉरी ये जो पक्षी है चिली के वनों में पाया जाता है। कौन? हमिंग बर्ड जो है चिली जो है, चिली देश है, वहाँ के वनों में पाया जाता है। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ कार्यक्रम योजना का संबंध जो है किससे संबंधित है? ये प्रोग्राम ये संबंधित है विकल्प संख्या एक जो है भारत में गिरते हुए शिशु लिंगानुपात का समाधान एवं बालिकाओं को सशक्त बनाना इसका उद्देश्य है। बेटी बचाओ और बेटी पढ़ाओ जो कार्यक्रम है, इसकी शुरुआत जो है 2015 में हुई थी। ये बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ कार्यक्रम का उद्देश्य है भारत में गिरते हुए शिशु लिंगानुपात का समाधान तथा बालिकाओं को सशक्त बनाना है। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ जो है महिला एवं बाल विकास मंत्रालय, स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय और मानव संसाधन विकास मंत्रालय या जो अब शिक्षा मंत्रालय हो गया कि एक संयुक्त पहल के रूप में समन्वित है और अवसरित प्रयासों के अंतर्गत बालिकाओं को संरक्षण और सशक्त करने के लिए बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना की शुरुआत जो है कब हुई थी? शुरुआत 22 जनवरी 2015 को हुई थी। और कहाँ से हुई थी?
22 जनवरी 2015 को कहाँ से हुई थी? हरियाणा से। हरियाणा से, क्योंकि हरियाणा जो है हमारे देश का ऐसा राज्य है जहाँ लिंगानुपात सबसे कम है, महिलाओं की संख्या पुरुषों की संख्या की अपेक्षा कम है। इसे निम्न लिंगानुपात वाले 100 जिलों में प्रारंभ किया गया है, उस समय किया गया था, अब ये ज़्यादा हो गया। सभी राज्यों में संघ शासित क्षेत्रों को कवर 2011 की जनगणना के अनुसार निम्न बाल लिंगानुपात के आधार पर प्रत्येक राज्य में कम से कम एक जिले के साथ सौ एक जिले के साथ सौ जिलों का एक पायलट जिले के रूप में चयन किया गया था। प्रसिद्ध गीत सारे जहां से अच्छा हिंदोस्तां हमारा, ये रचना किसकी है? सर मोहम्मद इकबाल जो थे उनकी रचना है, जो प्रसिद्ध शायर थे। ये कौन थे? मोहम्मद इकबाल प्रसिद्ध शायर और देशभक्त थे, जिन्होंने 1905 में सारे जहां से अच्छा हिंदोस्तां हमारा की रचना की थी, जिसका सर्वप्रथम किसके लिए? सारे जहां से अच्छा हिंदोस्तां हमारा जो है इसको सर्वप्रथम सरकारी कॉलेज जो था लाहौर में गाया गया था। अगला है पल्ली आंदोलन। पल्ली आंदोलन कहाँ से संबंधित है? ये तमिलनाडु में पल्ली आंदोलन हुआ था। था क्या? पल्ली आंदोलन जो था वो तमिलनाडु राज्य राज्य से संबंधित है। उत्तरी तमिलनाडु में पल्ली एक निचली जाति के लोग 1871 से क्षत्रिय की स्थिति का दावा करने लगे। उन्होंने खुद को बनिया कुल क्षत्रिय कहा और विधवा पुनर्विवाह पर वर्जित करने की तरह उच्च जाति प्रथा का अनुकरण किया। भारत कला भवन कहाँ स्थित है? भारत कला भवन जो है वो वाराणसी या बनारस में स्थित है। जो बनारस में हमारा बी एच यू है या काशी हिंदू विश्वविद्यालय, भारत कला भवन उत्तर प्रदेश राज्य के वाराणसी में स्थित जो काशी हिंदू विश्वविद्यालय है उसके प्रांगण में स्थित एक संग्रहालय है। यहाँ पर भारत में प्रचलित लगभग सभी शैलियों के चित्रों का विशाल संग्रह है। चित्रों का यहाँ संग्रह है जो सभी शैलियों का। भारत कला भवन की स्थापना जो है राय कृष्ण दास ने सन 1920 में की थी। राय कृष्ण दास ने। भारत की सड़क प्रणाली विश्व में कौन सा स्थान है? सड़क प्रणाली जो है हमारा उसकी विश्व में दूसरा स्थान है, दूसरा स्थान है। भारत में दुनिया का, भारत में दुनिया का तीसरा, सॉरी तीसरा नहीं होगा ये, दूसरा, दूसरा, दूसरा सबसे बड़ा सड़क नेटवर्क है जो कुल पाँच दशमलव आठ नौ मिलियन किलोमीटर में फैला हुआ है। ये सड़क नेटवर्क देश के सभी माल का, सॉरी सभी मार्ग का, सभी जो माल है उसका जितना भी हमारा ट्रांसपोर्ट होता है उसका साढ़े चौंसठ परसेंट परिवहन करता है। भारत के कुल यात्री यातायात का नब्बे परसेंट आवागमन किससे होता है? सड़क नेटवर्क से, यानी सड़क से होता है। और देश में शहरों, कस्बों, गांव के बीच कनेक्टिविटी में सुधार के लिए साथ साथ सड़क परिवहन में पिछले कुछ वर्षों से धीरे धीरे वृद्धि हुई है। भारत में सिकंदर लोदी का शासन कब से कब तक था? ये था चौदह सौ नवासी से पंद्रह सौ सत्रह ईस्वी।
सिकंदर लोदी बहलोल लोदी का पुत्र था और उत्तराधिकारी भी था। इसका मूल नाम निजाम खां था और ये 17 जुलाई चौदह सौ नवासी पर सुल्तान सिकंदर शाह की उपाधि से दिल्ली के सिंहासन पर बैठा। वह स्वर्णकार हिंदू माँ की संतान था। धार्मिक दृष्टि से सिकंदर लोदी असहिष्णु था। वह विद्या का पोषक प्रेमी था और गले की बीमारी के कारण 21 नवंबर 1570 को इसकी मृत्यु हो गई। अतीत के चलचित्र किसकी रचना है? ये एक रेखा चित्र है और ये रचना जो है ये महादेवी वर्मा की है। अतीत के चलचित्र जो हैं दीपशिखा, यामा, सांदगीत, ये सब महादेवी की रचनाएं, महादेवी वर्मा की रचनाएं हैं। और अतीत के चलचित्र जो है ये एक रेखा चित्र है जो महादेवी वर्मा द्वारा रचित है। महादेवी के रेखा चित्र की ये विशेषता भी है कि उनके चरित्र चित्रण का तत्व प्रमुख रहा। चरित्र चित्रण जो है वो प्रमुख रहा। उत्तर प्रदेश के राज्य, जो उत्तर प्रदेश राज्य है उसका वनावरण, वनावरण कितना है इस समय? तो जो भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2021 है उसके अनुसार ये 9.23% है उत्तर प्रदेश में वनावरण। स्टेट फॉरेस्ट की रिपोर्ट 2021 के अनुसार उत्तर प्रदेश के कुल भौगोलिक क्षेत्र के 9.23% हिस्से में वनावरण है। 2013 में ये 8.82% था। रिपोर्ट के अनुसार 2019 के दौरान कुल वन कवर और वृक्षावरण में इक्यानवे वर्ग किलोमीटर की वृद्धि हुई है।